असलाम आलेकुम आज हम बनाएंगे मांदेली बोंबिल की कड़ी तो चलिए रेसेपी को स्टार्ट करते हैं हमने तीन चार बोंबिल और मांदेली लिए उसे अच्छे से वाश कर लेगे फिर उसमें हम के लिए एक चुता चममच नमक और आधा चुटा चममच हलदी का डाल डें इसे से क्षे करके हमें 10 पंदा मीट के लिए द्रग दे ना है अब हम इसकी गिरेवी के लिए मसाला रेडी कर लेगे एक मिक्सर जाल ले लेगे उसमें हमने एक मिडियम साइस का कांदा कट करके लिए एक टामाटर कट करके ले लेगे दो हरी मिर्ची एट करेंगे अब हमें उसमें तीन चार कली लस्टन की डाल देना है और इमली एट करेंगे उसके बाद थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा जीरा डाल के एक बारिक पेस्ट बना लेगे अब एक पैन लेंगे उसमें हम तीन से चार चम्मच तेल एट करेंगे तेल जब अच्छे से गरम हो जाए तो उसमें हम कडी पत्ता दल देंगे कडी पत्ता जब अच्छे से हो जाए तो उसमें हमने जब ग्राइन कर रही हुआ था वो एट कर देंगे । मसाला एट करने के अब उससे अच्छे से मिक्स कर लेगे अब उसमें हम एक चोटा चम्मच कशमिरी लाल मीर्ची पाओडर दालेगे और एक चोटा चम्मच धन् पर 10-15 प्रेंट तक हमम स्लो फ्लेम पर प्रेंट से भूं लेंगे जब हमारा मसाल अच्छे से भून जाए तो उसमें हम अब एट करेंगे एक गलास पानी अभी हम उसमें एक बॉयल ले लेंगे बॉयल आने के बाद उसमें हमारी मच्छी एट कर देंगे हमें मच्ची एट करने के बड़ हमें दो मनीट के लिए ॉपके पका लेना है। मनीट के बाद हमें गैस नम परखें दॉमक करके दाल जाल, अपने तूम कम भली है। हमें नमक पहले भी एट किये थे आप अपने हिसाब से नमक डाल सकते और उपर से अब हम हरा धनिया कट करके डाल देंगे और गैस का फ्लेम बन करके एक मिट के लिए धक्के रख देंगे हमारी फिश करी रेडी है रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल थैंक्स पर वाचिंग